आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये टाइम्स ऑफ India का एक अच्छा आर्टिकल था। आज हम एफ्लुएंट पीपल की बात करेंगे, ठीक है, लेकिन उससे पहले हम अपने प्रीलिम्स कोर्स की बात करेंगे। तो जीएस पेपर 3, जीएस पेपर 4 में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। एक क्रैश कोर्स टाइप का हमने बनाया है। बता दूं कि आमतौर पे ये कोर्स बड़े महंगे 10, 15, 20 हजार के आते हैं, लेकिन ये जो हमने सिर्फ 770 रुपए का निकाला, इसकी क्लासेस अभी चल रही हैं, तो इससे पहले लेट हो जाए, फटाक से कोर्स को अवेल करें, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। तो देखो, एफ्लुएंट कस्टमर कौन होते हैं? जो समृद्ध, संपन्न, ठीक है, संपन्न है ना, सर्वगुण संपन्न कहते हैं ना, सर्वगुण संपन्न लड़का या लड़की चाहिए, सर्वगुण संपन्न। एक गुण संपन्न भी हो तो भी बहुत अच्छी बात है, सर्वगुण तो बहुत दूर की बात है। तो एफ्लुएंट कस्टमर कौन होते हैं? एफ्लुएंट कस्टमर वो होते हैं जिनकी मंथली सैलरी लगभग लगभग 80-90 हजार के आसपास हो, यानी कि 8.5 लाख एनुअली, ठीक है ना। तो बेसिकली ये होते हैं एफ्लुएंट, यानी कि एक तरीके से अमीर लोग, पर कैपिटा इनकम जो है वो इतनी हो, राइट। तो अब ये गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट आई है, तो उन्होंने इस बेंचमार्क को सेट किया जो कि दस हजार डॉलर के करीब हो गई। अच्छी बात है। अभी डब्ल्यू एस ओबीसी कोटा की भी बात करें तो उसमें भी अगर 8 लाख से कम है, ठीक है, तो वो 8 लाख अपर लिमिट है ना, सबसे अपर लिमिट, तो आप ये कोटा जो है वो अवेल कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें हैं, बट ऐसा बोला जाता है कि लगभग 6 करोड़ के करीब कंज्यूमर्स इसमें आते हैं। These are the affluent customer. बहुत अच्छी बात है। हम पीपीटी वाइज चलेंगे और एक एक चीज मैं बताऊंगा, स्पेशली इलेक्शन से रिलेटेड, क्योंकि यही एफ्लुएंट कस्टमर जो है ना वो बदलेंगे देश को। कैसे मैं बताऊंगा। तो आप देख सकते हैं कि 2027 आते आते 10 करोड़ के करीब कस्टमर्स जो हैं, मतलब इंडियंस, भारतीय, क्या बात है, दे विल बी एफ्लुएंट, वो संपन्न हो जाएंगे, पैसा मस्त कमाएंगे, स्पेंड मस्त करेंगे, ठीक है ना। तो ये चीज है, ये रिपोर्ट में बोला गया है। तो दो हज़ार सैंतीस, दो हज़ार सत्ताईस ज्यादा दूर तो है नहीं, बस 3 साल बाद 2027 आने वाला है। अब देखो, affluent India अभी 10% से कम है, बहुत ज्यादा नहीं है। देखिए 6 करोड़ कोई बहुत बड़ा आंकड़ा तो होता नहीं है। हालांकि मैं इससे बिल्कुल डिसएग्री करता हूं, क्योंकि देखिए बहुत लोग अपनी इनकम दिखाते नहीं हैं। आपको मैं एक एग्जांपल देता हूं। यहां पे कचौरी वाले हैं, नाम नहीं लूंगा, तो इनकम टैक्स जब उनके दुकान पे रेड मारने गई, उनको आधा घंटा वेट करना पड़ा। एक छोटी सी दुकान है, लेकिन अगर आप उनकी संपत्ति देखेंगे ना तो बहुत है। तो यहां पे आईटीआर के हिसाब से चीजें बताई गई हैं। बहुत लोग जो है भारत में साइलेंट रिच है, ठीक है, पैसा तो उनके पास बहुत है, बट उन्होंने अभी तक डिक्लेयर नहीं किया है। क्योंकि देखिए भारत की इकोनॉमी को आप मारुति की सेल्स से देखा करिए, ठीक है। मारुति की सेल्स अगर ऊपर जा रही है, नब्ज है ये, तो आप ये समझिए इकोनॉमी बढ़िया कर रही है। मारुति की सेल नीचे जा रही है तो इकोनॉमी खराब कर रही है। तो ये कार जो है ना, ये मारुति ब्रांड, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये दिखाता है एफ्लुएंसी को, बहुत बढ़िया। तो अभी जो आप देख रहे हैं वो डिपेंड करता है कि कहां पे हैं आप। अब देखिए ग्लोबल फर्म्स की बात करें, in search of market 100 million consumers would be equivalent to 16th largest country in the world. बहुत कम है यार, यानी कि भाई देखो, अगर अब ये कोई आंकड़ा बहुत बड़ा नहीं है, मेरा कहने का मतलब ये है, but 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 अगर ओवरऑल देखो इंडिया के हिसाब से बड़ा नहीं है। अबे 6 करोड़ है ये, 6 करोड़ समझ रहे हो कितनी पॉपुलेशन है यूके की, कितनी पॉपुलेशन है पूरे यूरोप की। अगर आप दे, एक देश में इतने लोग नहीं होते जितने हमारे यहाँ एफ्लुएंट लोग हैं। वाह तालियां। So that they pack a punch even in the domestic market, consider what happens in India to car market. अब देखिए 4.1 मिलियन यूनिट जो हैं वो 2023 में बिके, आप समझ रहे हो, 41 लाख, 4.1 मिलियन इतनी कारें बिकी हैं। अब जब मैं देखता हूं एक गरीब भारत, गरीब भारत है, भारत में तीन चार, तीन चार भारत बसते हैं। हो सकता है एक बहुत बड़ा बंगला हो किसी का और उसके, उसी के सामने बहुत सारे लोग जो है फुटपाथ पे सो रहे हो। तो भारत में बहुत सारे भारत बसते हैं, 2 3 4 भारत बसते हैं। लेकिन जब आप देखोगे सड़क पे तो आपको अमीरियत इतनी कारें देखने को मिल रही है। आजकल लगभग हर घर में कार है। वो बात अलग है कि लोन पे ले रखी है, आईफोन है। मैं तो देखता हूं सबके पास आईफोन, 70% एक रिपोर्ट आई थी, 70% फोन जो है वो आईफोन से, आईफोन लोन पे लिए गए हैं। दिखावा, स्टेटस सिंबल। ओशो ने एक बहुत बढ़िया कहानी बताई थी कि जब जहांगीर से फकीर मिलने गए थे, बहुत बड़ा नाम था उनका, ठीक है, तो भैया गए वो, तो उन्हें कपड़े उनके बड़े खराब थे, थे बड़े, उनको बुलाया था बेसिकली, ठीक है, राजा ने, महाराजा ने, शहंशाह ने। तो गए, उसके बाद दरबार ने भगा दिया, भाग यहां से, चल निकल, भाग, क्या भिखारी कहीं के, हट, कहा, अरे अरे भाग, अरे ठीक है ओके, कहते बुलाया है, कहते बुलाया है, बुलाया है, अभी बेटा हम बुलाते हैं तुमको, रुको कोपचे में चलो। चला गया वो। उसके बाद फिर वो सज धज के बढ़िया एकदम मस्त तैयार होके आया। तो दरबारी, अरे अरे आइए सर, आप ही का इंतजार हो रहा था, कहां आपने लेट लगा दिया है, 2 घंटे वेट करना पड़ा हमारे शहंशाह आलम को, आइए आइए बैठिए, अरे हाँ। तो भैया बैठे आगे जो शहंशाह के, तो उसके बाद खाना वाना परोसा गया, 56 भोग लगाए उनके आगे। तो उसके बाद चलिए खाइए, ओहो। तो उन्होंने ऐसे खाना उठाया, बोले ले पगड़ी खा, <laughs> ले कुर्ता खा, ले जूती खा, ले पैजामा खा। तो बोले ये क्या कर रहा, पागल हो गए क्या? कहता भैया हमारी कहां वैल्यू है, एक्चुअल में अभी आप मुझे इसलिए इज्जत दे रहे हो क्योंकि ये इस वजह से मैं बड़ा अमीर लग रहा हूं। तो ऐसे दोस्तों, जैसे पंकज त्रिपाठी ने बोला था कि भाई क्या है ना कि आजकल ऐसा हो गया है कि दिखाना पड़ता है बहुत सारी चीजें। कार जो है वो बड़ी हमने लेनी, हमको लेनी पड़ी, क्योंकि अगर हम छोटी कार लेके जाते हैं तो बड़ा खराब सा एक इंपैक्ट पड़ता है, लोग हमको बड़ी नीची नजर से देखते हैं, ओछी नजर से देखते हैं। तो ये समाज है, डिस्क्रिमिनेशन इस लेवल पे होता है, ठीक है। मैं जैसे मैं अपना एग्जाम्पल बताऊं, मैं भाई बहुत ऐसे ही चला जाता हूं, ठीक है, चप्पल पहन के चला गया, एक बहुत बड़ी पार्टी में मैं ऐसे ही चला गया, सब आए तो एकदम बढ़िया कोट वोट पहन के, अब मैंने भैया जूते डाले, एक जीन्स डाली और टी शर्ट डाली, चला गया, ठीक है। तो अब गया तो सब ऐसे देख रहे, अरे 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 सिद्धांत सर, अरे क्या हो गया भाई, क्या ऐसे कैसे सिद्धांत। मैंने कहा क्या क्या हो गया भाई, बढ़िया कपड़े हैं, अच्छे कपड़े पहन के आया हूं, मस्त पहन के आया हूं, ठीक है। और थोड़ी देर बाद सब के सब ऐसे गर्मी से बेहाल, कोई टाई उतार रहा है, कोई वो, अरे क्या है सब। तो वही बता रहे, दिखावे की बहुत ज्यादा दुनिया है। तो भैया इतनी सारी कारें जो है वो बिक रही है, 4.1 मिलियन यूनिट्स जो है वो बिके हैं, making it the third largest. आप समझ रहे हो कि धड़ाधड़ कारें जो है भैया, एक क्रेटा निकाल दो, छह छह महीने की वेटिंग चल रही है यार, इतनी वेटिंग चलती है। क्रेटा जब लॉन्च हुई थी ससुर सात छह सात महीने बाद मिलेगी कार, अरे बाप रे, तबाही मचा दी थी। और ये एसयूवी, स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल, बड़ी गाड़ियां, फॉर्च्यूनर, मिनी बस, और अब तो कॉम्पैक्ट एसयूवी आ गई है, Nexon, Mahindra XUV three double O. तो ये जो आप देखते हो ना, they made up 53% of sales, आधी से ज्यादा सेल तो कार की हो रही है। तो वही मैंने बताया कि भारत की इकोनॉमी ऊपर जा रही, कार की सेल से देख लो। And the once dominated small cars खत्म, कोई नहीं ले रहा। नैनो क्यों बंद हुई आपको पता ना, नैनो का बंद होने का सबसे बड़ा कारण था नैनो लिए हो, गरीब ये था। तो छोटी कार अब बाय बाय, बड़ी कार वेलकम, भले ही लोन पे लेनी पड़े, ठीक है। तो are affluent people paying income tax? देखिए मेरे हिसाब से तो नहीं, हर कोई नहीं पे कर रहा है, ठीक है। Let's use a loose definition, ठीक है। अब देखिए इनकम टैक्स आपको कैसे पता चलेगा, जब आप आईटीआर भरोगे, इनकम टैक्स रिटर्न्स भरोगे, तो जब आप आईटीआर भरोगे तो आपको पता चलेगा भैया कौन कितना टैक्स दे रहा है, कौन कितना पैसे दे रहा है। और उसके बाद जैसे you know जो टीडीएस, ठीक है, अब टीडीएस भी आपको देना पड़ता है, अगर एक सर्टेन अमाउंट से ऊपर आपके पास आपको दिया गया है पैसा तो आपको वो टीडीएस भरना पड़ेगा। 2022-23 में टैक्स पेयर की अगर बात करें तो वो कितने हैं, लगभग 9 करोड़ के आसपास, 89 मिलियन, जो कि 6% है पॉपुलेशन का। That's it, only 6% of the population pays income tax. तो बहुत कम आंकड़ा है यार। 2021-22 की बात करें तो nominal per capita income was 1.49 lakh. देखिए इंडिया की तरफ से हिसाब गड़बड़ है, वर्ल्ड की तरफ से देखो ना तो 9 करोड़ लोग पे कर रहे हैं।
तो पर कैपिटा इनकम क्या है भैया? 1.49 लाख, कम है डेढ़ लाख। अब look at the data on tax return for the same year, उसी ईयर का जरा टैक्स डेटा देखो। 60.5 बिलियन पीपल, ठीक है, यानी कि लगभग 6 करोड़ की जो लाख जो वो थी ग्रॉस टोटल, वो डेढ़ लाख और उससे ज्यादा थी। Not all of them would have to pay income tax, but the returns data suggest that affluent India could number less than 60 million. तो हर कोई इनकम टैक्स नहीं, लेकिन एक अगर मोटा मोटी की माने तो 6 करोड़ मैक्सिमम हो सकता है, इससे ज्यादा शायद affluent India नहीं होगा। अब ये कहां इन्वेस्ट करते हैं, सबसे बड़ी बात है कहां पैसा आ रहा है तो इन्वेस्ट भी करना है। पैसा बैंक में रख के कोई फायदा नहीं है, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करो, प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट कर सकते हो, अच्छी जगह पे कोई देख सकते हो। So Indian households do the bulk of the country savings, सबसे best, the most important thing. ऐसे बहुत लोगों को जानता हूं, इंक्लूडिंग my family also, जो सेविंग्स पे बहुत ध्यान देती है। और मुझे लगता है कि बच्चों को शुरुआत से इसके बारे में बताना चाहिए। हमको बताना, हमको बताया गया, क्योंकि जैसे अगर मैं अपनी फैमिली की बात करता हूं तो जैसे मेरे पिताजी, मेरे पिताजी जो थे, बहुत ही कमाल, बहुत ही ज़बरदस्त इंसान, ठीक है, मैं उनको महानता की कैटेगरी में लगता हूँ, नहीं रहे वो, मैं उनसे सबसे ज़्यादा प्यार करता था और वो एक साल पहले उनका देहांत हो गया, तो भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। बट उनका हाथ खुला था बहुत ज़्यादा। और फिर हमारे ऊपर एक समय ऐसा वक्त आया कि हालत हम लोग की बैंड बज गई थी, लिटरली बैंड बज गई थी। तब हमको ये पता चला कि सेविंग्स are very important, ठीक है ना, ये कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब आपके पास पैसा नहीं होता है ना, और बिलीव मी पैसा is very important, तो यही सेविंग्स आपको बचाती है। शायद भगवान ने हमको सिखाया, और ऐसे बहुत लोग हैं जिन्हों जो अनाप शनाप खर्च करते रहते हैं, पैसा है उड़ा दो, ठीक है, ऐसा नहीं करना है। पैसा आया सेव करो, the most important thing, इसी से आप अमीर बनोगे। साइकोलॉजी ऑफ मनी की बात कर लो, चाहे रिच डैड पुअर डैड की बात कर लो, तो typically rupees two of every rupees three saved in India, कितनी अच्छी बात है, ठीक है ना। तो आप ये देखिए कि हर तीन में से दो रुपए भारत में सेव होता है, तो बहुत अच्छी बात है और ये जरूरी भी है। This is the this is हाँ quite important. Real estate and gold have long been important avenues. Gold तो हमेशा बेस्ट होता है और प्रॉपर्टी भी बेस्ट होती है। पैसा आता है प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हो, बट प्रॉपर्टी में भी देख दाख के इन्वेस्ट करो, ठीक है ना। मैंने एक प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया था यार, मेरी तो बैंड बजी है, <laughs> ठीक है। So what's more interesting of late is the change in the patterns of financial assets. तो अभी फाइनेंशियल एसेट्स जो है वो बदले हुए हैं कैसे? अब आरबीआई डेटा क्या बताता है? आरबीआई के डेटा से आपको सारी चीजें पता लग जाती है, डेटा से आपको वैसे भी सब कुछ पता लग जाएगा। तो यहां पे बताता है कि भाई देखो बैंक डिपॉजिट, बस बैंक में पैसा लगा दो तो ढाई परसेंट इंटरेस्ट मिला, बट लगा दो, पड़ा रहने दो पैसा, ठीक है ना। पॉपुलैरिटी डिक्लाइन हो रही है, बट फेवरेट बैंक में डिपॉजिट ही है, एफडी करवा दो, है ना, रिकरिंग आरडी करवा दो, पीपीएफ खुलवा दो, तो बेस्ट है। थर्टी टू फोर्टी परसेंट जो है वो बैंक डिपॉजिट्स में ही आता है और इसीलिए बैंक की बल्ले बल्ले है। अदर पॉपुलर डेस्टिनेशन क्या है? यही पीपीएफ, भैया पीपीएफ करवा लो।
अगर आप पब्लिक प्रोविडेंट फंड में पैसा डालते हो तो आपको इनकम टैक्स में भी रिबेट मिलती है। लेकिन यार मुझे पर्सनली, मैं अपनी बात कर रहा हूं, मुझे ऐसी चीजें बहुत अच्छी नहीं लगती जिसमें पैसा लॉक हो जाता है, ठीक है ना। जैसे एनपीएस एक बहुत बढ़िया है, नेशनल पेंशन स्कीम। मैं अपनी बात कर रहा हूं भाई, देखो अलग अलग ओपिनियंस होते हैं। मेरा पर्सनल मानना यह है कि जहां पैसा लॉक होता है ना, मुझे वो पर्सनली बहुत ज्यादा वो नहीं करता, बट ये सरकार के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। मेरी वाइफ मुझसे कहती है कि तुम बिल्कुल गलत हो, तो मेरी काफी इसमें बहस होती है उनसे, ठीक है, क्योंकि वो फाइनेंस से हैं, Study Glows का मैनेजमेंट पूरा वही देखती है राशि, तो काफी ज्यादा मेरी उस पर बहस होती है कि नहीं तुम गलत हो, कहते नहीं तुम गलत हो और तुम बिल्कुल गलत हो। अल्टीमेटली मैं हार ही जाता हूं, बट फिर भी मैं ये मानता हूं कि बहुत ज्यादा लॉकिंग सही नहीं रहती है। With support government borrowing, but the big change is the surge in the popularity of capital market investment, ठीक है ना। तो आजकल लोग कैपिटल मार्केट में भी खूब पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, लो भैया शेयर ले लो भैया बेच दो, यही सब हो रहा है। म्यूचुअल फंड्स बेस्ट इन्वेस्टमेंट होते हैं, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली। और गोल्ड, गोल्ड भी बहुत बढ़िया इन्वेस्टमेंट होता है। Mutual funds have emerged as the preferred vehicle between 2020 से लेकर 23 तक, 22 तक, मतलब दो साल में households flow into the almost tripled. तो म्यूचुअल फंड में तीन गुना पैसा आने लगा है। तो स्पेशली ये systematic investment plan, SIP, SIP जिसको बोला जाता है, हर कोई आपको देखेगा जो पैसा कमा रहा है, जो एफ्लुएंट है, भैया एसआईपी खुलवा दे। एसआईपी खुलवाने से पहले मैं एक चीज बोलूंगा, खुद रिसर्च करके जाओ, खुद देखो कि कहां पे तुमको इन्वेस्ट करना है। तुम बैंक को दोगे किसी में भी इन्वेस्ट कर देगा, ठीक है। तो एक बार खुद थोड़ा सा पढ़ के अगर एसआईपी करवानी है तो 10-15 दिन नॉलेज लेके कौन सी कंपनी है जो बढ़िया कर रही है वहां पे आप इन्वेस्ट करो, तो वो ज्यादा बेटर रहता है। और दो दो हजार तीन तीन हजार की एसआईपी जाती रहती है। Little wonder that India's stock indices seem largely insulated from FII flows. At the end of the January, there was seven, 79.2 million SIP accounts. आप देख सकते हो। अब आप ये देखिए 8 करोड़ के करीब एसआईपी फेवरेट है सबसे। आपने ये खुद ही सोचा होगा भाई एसआईपी खुलवा देते हैं, और सबसे बढ़िया भी रहता है, ठीक है, सेफ है। Definitions vary and therefore aggregate numbers across database can't be compared in a simply simplistic fashion. But no matter which one slices and dices numbers, affluent India is not more than 5%. तो आप कुछ भी कर लो, ठीक है, कितना भी हाथ पैर मार लो, बट affluent India इतना ही है, मतलब सिर्फ 6 करोड़, 150 करोड़ की पॉपुलेशन में। अब सबसे बड़ी बात यह है कि क्या इनको देश की पड़ी है, क्योंकि ज्यादातर से जब आप बहस करेंगे, मैं जब बहस करता हूं, बोलता हूं कोई वोट देने नहीं जा रहा है, कोई बहुत ज्ञान, मतलब सबसे बड़े ज्ञानी, ठीक है, कि अरे मोदी तो वैसा कर रहे हैं, योगी तो ऐसा कर रहे हैं, राहुल गांधी को तो कुछ नहीं आता, ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं, ठीक है। तो आप ये समझिए कि ज्ञान तो सब बहुत देंगे, लेकिन जब वोट करने की बारी आती है तो ज्यादातर लोग पीछे हट जाते हैं कि हमको क्या वोट करके, भाई वोट तुम समझ नहीं रहे हो।
आज जो भी देश में बुरा या अच्छा हो रहा है वो तुम्हारी वोट की वजह से हो रहा है। होता क्या है कि मान लो जैसे 20 लोग हैं, ठीक है, 10 लोग अच्छे हैं, इंटेलेक्चुअल हैं, उन्होंने कहा हम वोट नहीं करेंगे, 10 लोग खराब हैं, बहुत खराब हैं, तो अब अगर ये 10 हट गए तो बचे ये 10, अब ये बुरे आदमी को ही वोट करेंगे, तो कौन चुन के आएगा बुरा आदमी, समझ रहे हो? तो इसीलिए वोट करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। So popular wisdom has its own when it's come to voting there's urban apathy. हालाँकि अब चीजें बदल रही हैं। A sign of disinterest in public affairs that comes with living in a bubble. ठीक है कि यार हमको वोट नहीं करना है यार, छोड़ो यार, हम अब सही हैं, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, हमारे पैसे आ रहे हैं ना बस। Data indicate this is just lazy thinking. Political scientist Sanjay Kumar and Souradip Banerjee, इन्होंने लोकनीति का इलेक्शन डेटा यूज किया। अब इन्होंने वोटर टर्नआउट को देखा मेट्रोपॉलिटन सिटी जो 2009 और 2014 इलेक्शंस में आए, तो बेसिकली डेटा को एनालाइज किया और ये देखा कि कितने जो एफ्लुएंट इंडियंस है वो वोट कर रहे हैं। It turn out that the middle class and rich in particular had a turnout above the city average. क्या बात है, यहाँ तो उल्टा हो गया कि जो अमीर है और जो मिडिल क्लास है वो वोट करने आ रहे हैं, सिटी के एवरेज से वो ज्यादा आ रहे हैं। देखो अमीर तो करेंगे ही वोट, आप समझ रहे हो, क्योंकि <laughs> उनको पता है कैसे पॉलिटिक्स को, समझ रहे हो ना। So it is if the relatively poor had a lower turnout, it shouldn't be constituted at apathy. A large proportion of urban poor are economic migrants. अब देखो होता क्या है कि आपको वोट करना है, आपको अपने शहर में होना पड़ेगा। मुझे, मैं ऐसा पर्सनली एक प्रॉक्सी वोटिंग और एक ऑनलाइन वोटिंग का प्रावधान करना पड़ेगा। जैसे बिहार के मान लो या यूपी और बिहार के कंबाइंड 1 करोड़ लोग मान लो कहीं बाहर जॉब कर रहे हैं या कहीं बाहर, तो अब होता क्या है कि अगर बिहार में वोटिंग है तो वो बंदा बैंगलोर से छुट्टी लेके सिर्फ वोटिंग के लिए तो आएगा नहीं इतना खर्च करके। तो कई बार ये प्रॉब्लम हो जाती है, जो Economic माइग्रेंट्स होते हैं ना वो नहीं आते हैं, इसीलिए जो स्पेशली गरीब जो वो छूट जाते हैं। भाई जो शहर में रहेगा वही तो वोटिंग करेगा ना, ठीक है, ये चीज है। So affluent India is a thin sliver today, but they carry weight that disproportionate to their number. Okay, तो ये एक लेक्चर था। इलेक्शन में इनका फर्क बहुत ज्यादा पड़ता है। Elections are very very important, specially affluent India. हर किसी को वोट देना चाहिए क्योंकि ये बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.